क्या आप एक economist हैं और आप Australia में काम करने, रहने या study करने के एचुक हैं? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में हम आपको Australia में economist के career scope और profile से जुड़ी महत्वपून जानकारियों के बारे में बताने जा रही हैं। इस वीडियो को इंग्लिश में देखने के लिए आप description में दिये गए link पर click करें। को देखेंगे, यहाँ economist को नौकरी के लिए आसान तथा अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। हम economist के profile पर Australia में काम करने के लिए न्यूनतम education और experience की जरूरतों को भी देखेंगे। हम यह भी देखेंगे कि आपके profile के लिए skill level, license और registration की क्या जरूरते हैं। हम economist के profile पर काम करने वाले पुरुष तथा महिलाओं की gender ratio और मुख्य IU वर्ग पर भी चर्चा करेंगे। Current job openings, पिछले 5 सालों का analysis, future expectations और career scope भी इस वीडियो में चर्चा का विशय रहेंगे। हम economist के औसतन सापताहिक work hours और wage rate या तंक्वाह की भी चर्चा करेंगे। वीडियो के end में हम आपको अलग-अलग visa options के बारे में बताएंगे जिन में मुख्य हैं, Australia में काम करने, permanent residency पाने और इस profile पर Australia में पढ़ाई करने के visa options। तो पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो के अंध तक हमारे साथ बने रहे। अब आपका और समय न लेते हुए आईए शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले नजर डालते हैं आपके profile description पे। Australia में हर व्यवसाय के लिए एक सपश्ट तथा सुल्जा हुआ profile description बनाया गया है जिसे एक code के द्वारा नामांकित किया जाता है। इस code को Australia New Zealand Standard Classification of Occupation या ANZSCO code कहा जाता है। यह ANZSCO code आपको किसी भी profession में आपकी जिम्मेदारियां तथा job role के बारे में जानकारी देता है। आपके व्यवसाय के ANZSCO profile definition के बारे में जानते हैं। Economist के profile का ANZSCO code 2-2-4-3-1-1 है। ABS के original content की authenticity को बरकरार रखने के लिए, profile description और कुछ दूसरे तथियों को हम यहाँ English भाशा में ही दिखाएंगे ताकि उनकी originality और integrity बनी रहे। Economist performs economic research and analysis, develops and applies theories about production and distribution of goods and services and people as spending and financial behavior, economic policy issues। Australia में ऐसे बहुत से industry sectors हैं जहां आपके profile के candidates के लिए रोजगार के अच्छी अवसर हैं। आए एक बार कुछ जरूरी job sectors और industries पर नजर डालते हैं। Economist के profile पर काम करने वाले ज्यादातर candidates मुख्य रूप से public administration और safety, professional, scientific और technical services और education और training में कार्यरत हैं। Australia में अलग-अलग व्यवसायों में आवश्यक्ता के हिसाब से employees की शिक्षा से जुड़ी विभिन मांगे हो सकती हैं। और आपका skill level Australian Bureau of Statistics के हिसाब से तै होता है। एक economist के profile पर काम करने के लिए आपके पास bachelor degree या बराबर की अन्य योगिता जरूरी है। और economist का skill level एक है, Australia और New Zealand के हिसाब से इस group के job level में bachelor degree और higher qualification की जरूरत होती है। इसके इलावा कुछ cases में educational qualification की जगहा पर आपका 3-5 वर्ष का संबंधित experience भी काम आ सकता है। अन्य कुछ मामलों में आपको experience के साथ on-job training की जरूरत भी हो सकती है। अगर आप Australia में skilled immigration visa के लिए application फाइल करते हैं तो, आपको migration skills assessment की जरूरत रहती है। जो आपके profile के हिसाब से अलग-अलग assessment bodies के जरिये की जाती है। हर assessment body का अपना अलग assessment criteria और experience की अलग-अलग जरूरते होती है। अगर आप economist के profile पर skill assessment फाइल करना चाहते हैं तो, आपको एक वर्ष experience की जरूरत है। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि experience की ये requirement सिर्फ skill assessment के लिए मान्य है। परंतु employees की job के लिए experience requirement इस से अलग हो सकती है। आईए अब जानते हैं कि आपके काम में आमूमन के सुम्र के लोगों की ज्यादा हिस्सेदारी है। Australian Bureau of Statistics के latest survey के हिसाब से आपके profile पर job करने वाले लोगों का में एज ग्रूप 35 से 44 वर्ष है और औसतन आयू 45 साल है। जैसा कि आप जानते ही है कि अलग-अलग व्यवसायों में पूरुशों और महिलाओं की गिंती तथा रेशियो काम के हिसाब से अलग-अलग होती है। तो आईए अब आपके profile में पूरुश तथा महिलाओं की जेंडर रेशियो पर नजर डालते हैं। Economist में महिलाओं का 24.6 प्रतिशत हिस्सा है। Australia में ज्यादातर profiles में काम करने का नियत समय एकसा नहीं है और ज्यादातर skilled workers, full-time या part-time basis पर काम करते हैं। Full-time या part-time काम करने पर आपका वेतन हफते या घंटों के हिसाब से तै किया जाता है। अगर हम आपके profile की बात करें तो, Economist के profile के 82.0 लोग full-time काम करते हैं। इस field में full-time काम करने वालों के लिए हफते में average काम करने का time 49.2 घंटे हैं। Job openings की गिंती, Company Turnover और Employment Growth के उपर निर्भर करती है। पिछले 5 सालों तक के statistics के हिसाब से इस field में expected, Job openings 5000 हैं। Economist के case में यह गिंती औसतन सत्र पर है। ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले कुछ वर्षों में यह अंक अच्छी व्रिधी दर प्राप्त कर सकता है। Australia में कुछ ऐसे काम है जहां applicants को अपने profile से जुड़े licensing body से license तथा registration लेने की जरूरत होती है। अगर हम economist के profile की बात करें तो इस profile के लिए हमें license तथा registration की कुछ cases में जरूरत नहीं है। अब हम सबसे महत्वपून factor average weekly earning को study करेंगे। Australia में सभी व्यवसायों की ओसतन सापताहिक आए 1300 AUD है। ABS के हालिया सवे के मुताबिक, economist का ओसतन सापताहिक वेतन, tax deduction से पहले 2082 AUD है। जिसमें से आपके salary slab के अनुसार tax की कटोती करी जाती है। अगर आप किसी भी stream में permanent residency के लिए application फाइल करना चाहते हैं तो process शुरू करने के लिए पहला कदम migration skill assessment है। इसके अलावा कुछ cases में, जैसे work permit या अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद professional year शुरू करने के लिए आम तोर पर migration skill assessment के positive result की जरूरत होती है। औस्ट्रेलिया में विभिन profile categories के लिए अलग-अलग assessment bodies हैं, economist के लिए migration skill assessment, vocational education and training assessment services, VETASCSS के द्वारा की जाती है। अगले section में हम औस्ट्रेलिया में job के लिए apply करने और नौकरी पाने के कुछ जरूरी steps के बारे में चर्चा करेंगे। हम सबसे ज्यादा मशहूर तथा जाने माने job portal को भी देखेंगे, यहां आप अपने profile से जुड़े विभिन रोजगारों के लिए मौजूदा options को देख सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अभी तक ये विडियो पसंद आई है, तो आप हमें subscriber target 50,000 चैलेंज को हासिल करने और जीतने में हमारी मदद करें। क्रिप्या अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वर्ष के अंध तक 50,000 सब्सक्राइबर्स को अचीव करने के हमारे लक्षे को प्राप्त करने में हमारी मदद करें। हम आपके सहयोग की सराहना करते हैं, और अगर हमें इस वीडियो पर 100 लाइक्स मिलेंगे, तो हम आपके लिए इस प्रोफाइल के PR प्रोसेस और विज़ा फाइलिंग पर एक डिटेल्ड वीडियो बनाएंगे। इसके इलावा हमें कमेंट में ये जरूर बताएं, कि आप इस सीरीज में नेक्स्ट वीडियो किस विशे पर देखना चाहते हैं। जरूरी स्टेप्स शामिल होते हैं जैसे कि आउस्ट्रेलियन स्टाइल रिज्यूम बनाना, कवर लेटर तैयार करना, उचित जॉब पॉटल खोजना, अपने सेक्टर की जॉब्स के लिए ओनलाइन या ओफलाइन अपलाई करना तथा ओनलाइन ओफलाइन इंटर्व्यू का ध्यान खीच सकता है और आपको अन्य उमीद्वारों से श्रेष्ट दिखा सकता है, सक्रिय भाशा, कीवर्द्स और कुछ शोटे बदलावों का सही जोर किसी भी आम रिज्यूम को विजेता में बदल सकता है, अगर आप एक प्रफेशनल ऑस्ट्रेलियन स्टाइल रिज रिज्यूम तैयार करना चाहते हैं, तो आप हमारी एक्सपर्ट रिज्यूम राइटिंग टीम की सेवाएं ले सकते हैं, या हमारी रिज्यूम से समबंधित विडियोज को देख सकते हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलियन स्टैंडर्स के हिसाब से एक परफेक्ट रिज्यूम दूनने वाले, दोनों की मदद करता है, बिना किसी फी के लिए आपके लिए सही नौकरी धून सकता है, इसके इलावा आप हमारी टीम के साथ अपना सीवी भी साज़ा कर सकते हैं, जिससे आप डिरेक्ट एम्प्लॉयर्स और एम्प्लॉयमेंट एजेंसियों के हमारे वाल की एक डिटेल्ड लिस्ट भी डाउनलोड करें, जहां आप अपनी प्रोफाइल के लिए ऑस्ट्रेलिया में सबसे सूटबल इम्प्लॉयमेंट का अवसर पाने के लिए ऑनलाइन अप्लाइ कर सकते हैं, अब हम ऑस्ट्रेलिया के पर्मनेंट रेजिदेंसी या वर्क पर्म या पर्मनेंट रेजिदेंसी पा सकता है, इन वीजा सबक्लास इसको मुख्य रूप से निमनलिखित काटेगरीज में डिवाइड किया गया है जो हैं, स्किल्ड माइग्रेशन वीजास, सबक्लास 189 यो की पर्मानेंट रेजिदेंसी पाने की डायरेक्ट सबक्लास है, स्टेट या रीजिनल नॉमनेशन वीजास सबक्लास 190 और 491 यो स्टेट नॉमनेशन के दवारा पी आर तथा टियार पाने के रास्ते हैं, Permanent Residence, Skilled Regional, Visa Subclass 191 और 887 यो की 491 तथा 489 की Continuity में PR पाने के रास्ते हैं Employer Sponsored Visas, Subclass 186, 187, 482 और 457 जिनके द्वारा आप Employers से सीधी Sponsorship या Nomination के थ्रू PR तथा Work Permit प्राप्ट कर सकते हैं Business Innovation, Investment और Entrepreneur Stream Visas, Subclass 888 और 188 जिसके द्वारा आप किसी व्यवसाय में इन्वेस्ट करके या फिर किसी innovative idea यो की Australia को Economically तथा Socially Help कर सके के द्वारा PR तथा Work Permit प्राप्ट कर सकते हैं कुछ Specific Targeted Sectors के लिए Global Talent Visa और Subclass 476 Skilled Recognized Graduate Visa एक अन्य विकल्प है इन में से ज्यादा तर Visa Applicants को काम करने का अवसर देते हैं और Australia में हमेशा के लिए Settle होने का मार्प्रदर्शित करते हैं हाला कि ये Visa आम तोर पर उपलब्ध तो रहते हैं लेकिन हर Occupation के लिए हमेशा खुले नहीं होते हैं तो अगर आप देखना चाहते हैं कि Economist के Profile के लिए कौन से Visa Subclass से इस खुले हैं तो आप Description में दिये गए लिंक पर क्लिक करें आप Economist के लिए PR Filing पर बनी हमारी Dedicated वीडियो भी देख सकते हैं जिसका Title Australian Permanent Residency and Work Visa Filing Process for Economist है इस सीरीज में आपको Economist के लिए Permanent Residency File करने की Step by Step जानकारी मिलेगी वीडियो में अब चर्चा करने वाली अगली बात Australia में Study और Settle होने के लिए उपलब्द Visa विकल्प और Visa Sub-Categories हैं तो आईए इसकी एक संक्षिप ज़लग देखते हैं अगर आप एक स्टूडेंट हैं और Economist बनना चाहते हैं तो Australia पढ़ाई और Settle होने के लिए दुनिया के सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकता है एक स्टूडेंट सबक्लास 500 के तहट अपना Study Visa फाइल कर सकता है हर स्टूडेंट को पढ़ाई के दौरान काम करने का अधिकार मिलता है और सबक्लास 485 के तहट पढ़ाई खत्म करने के बाद Work Permit भी मिलता है जिसे Post Study Work Visa कहा जाता है अगर आप Study Visa में इंटरिस्टेड हैं और अपने लिए Best Colleges और Universities के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं आप हमारी टीम को अप्रीशियेट या प्रेरित करना चाहते हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें अगर आपको इमिग्रेशन से समबंधित किसी और जानकारी या मदद की जरूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी तरह की पूछताच करना चाहते हैं तो आप हमारी Registered Migration Consultants की टीम के साथ एक Expert Counseling Session ले सकते हैं हमारे माहर consultants आपकी profile के बारे में अच्छे से समीक्षा करके आप से detail में चर्चा करेंगे इस expert session से आपको हर मुमकिन immigration options को ढूरने में मदद मिलेगी हम आपको आपके profile से जुड़ी हकीकत और आंकडों के साथ हर सच्चाई बताएंगे So, अगर आप तसली से अपने immigration की opportunities के बारे में जानना चाहते हैं तो अभी description में दिये गए booking link पर click करें और अपना expert session reserve करें हम अपने दुनिया भर के दर्शकों के लिए सभी तरह की immigration की सेवाओं के साथ उन्हें one-stop online platform देते हैं आप हमारे immigration में माहिर टीम के जरिये online counseling session, migration skills assessment की application filing और सभी तरह के visa processing में मदद पा सकते हैं हम Australia में companies को विदेशी manpower hire करने तथा work और दूसरे visas की filing वो अन्य संबंधित activities में भी मदद करते हैं इसलिए अगर आप Australia में अपनी company चला रहे हैं तो हम आपकी company के लिए best suitable employees धूनने में आपकी मदद कर सकते हैं अगर आप अपनी skill assessment और immigration के लिए अपनी eligibility की assessment खुद से करना चाहते हैं तो description में दिये link पर click करें और अपनी self assessment खुद चेक करने के लिए हमारी app भी download करें अपनी profile के बारे में और जानकारी के लिए हमारे work visa, immigration और skilled migration की filing से जुड़े सभी videos देखें और हमारे YouTube channel को subscribe, like और share करना न भूलें दुनिया भर की immigration की ताजा और सच्ची जानकारी जानने के लिए bell icon को भी जरूर दबाएं तकि आपको हर नए वीडियो का notification सबसे पहले मिले हमें आशा है कि इस वीडियो से आपको Australia में आपके career की opportunities के बारे में detail जानकारी मिली होगी इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और जल्द ही हम एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे